स्वागत है आपका वीकली करंट अफेर्ज में शुरू करते हैं आज का प्राश्चन डिसंबर दो हजार तेईस में भारत मालदीव संबंधों में गिरावट का कारण क्या था? A. आर्थी का नुमूदन B. व्यापार विवाद A. एकस्प्लैं ay. डिसंबर दो हजार तेईस में मालदीव के तीन उपमंद्रियों ने प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी की लक्षदवीप की दो दिवसिय यात्रा जिस से लक्षदवीप को एक परियतक आकर्शन की केंद्र की रूप में प्रचारित करने के कारण अपमांज इससे भारत मालदीव संबंदों में खटास आ गई। भारत सरकार ने इस मुद्दे को मालदीव के सामने उठाया, जिसके बाद मालदीव सरकार ने तीन मंत्रियों को निलंबित कर दिया। गहरे समुद्र परियोजना से तेल उत्पादन शुरू कर दिया है। पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस मंत्री हरदीव सिंग पूरी ने कहा कि प्रती दिन 45,000 बेरल ओल और प्रती दिन 10 मिलियन मानक घन मीटर से अधिक गैस का उत्पादन होने की उम्मीद है। इस परि परियाना, C. पश्चिम बंगाल, D. असम, आंसर, D. असम, एक्स्प्लेनेशन, हाल ही में असम राज्य में चंदुबी जील के किनारे चंदुबी महोटसव चंदुबी फेस्टिवल का आयोजन किया गया। यह महोटसव प्रतिवर्ष नए साल के पहले दिन से चंदुबी कमुक्य उद्देशय असम के इस जैव विविद्ता होट स्पोट में एको टूरिजम को बढ़ावा देना है। अगला प्राश्न, इस साल जुलाई में युनेस्को की विश्व धरोहर समिती की अध्यक्षता कौन सा देश करेगा? भारत युनेस्को की विश्व धरोहर समिती की अध्यक्षता और मेजबानी करेगा? ये पहला मौका होगा जब भारत इस समिती की अध्यक्षता करेगा? यह युनेस्को की एक समिती है। विश्व धरोहर समिती ने अपने 1977 में 46 वा सत्र भारत नई दिल्ली में आयोजित करने का निर्ने लिया था जो 21 जुलाई से 31 जुलाई 2024 तक आयोजित किया जाना है? अगला प्राश्न इंटरनेशनल परपल फेस्ट 2024 कहां आयोजित किया जा रहा है? A. New York, B. Delhi, C. Goa, D. Sydney, Answer, C. Goa, Explanation, विकलांग व्यक्तियों, P.W.D. की समावेशिता और सशक्तिकरन को प्रोटसाहित करने के लिए इस साल पहली बार गोआ में परपल फेस्ट 8 से 13 जन्वरी तक आयोजित किय जा रहा है? महुत्सव का उद्देश्य संगीत, नित्य और मनोरंजन में आकर्शक प्रदर्शन के माध्यम से विकलांग व्यक्तियों की प्रतिभा को प्रदर्शित करना है? प्रवासी भारतिय दिवस प्रतिवर्श कब मनाया जाता है? अगला प्रशन अगला प्राशन लगातार चौथी बार बांगलादेश के प्रदान मंत्री के रूप में किसे चुना गया है? अगलादेश की प्रदान मंत्री पद की शपत लेने के लिए तैयार है? शेक हसीना ने रविवार को लगातार चौथी बार रिकॉर्ड कार्यकाल हासिल किया, क्योंकि उनकी अवामी लीग पार्टी ने चिटपुट हिंसा और मुख्य विपक्षी बिन पी और उसके सहयोगियों के बहिशकार के कारण होया हम चुनावों में 300 सीटों वाली संसद म अगला प्राशन इस कार्यक्रम में मोजामबिक के राष्ट्रपती फिलिप न्यूसी, तिमोल लेस्टे के राष्ट्रपती जोस रामोस होटा और गुजरात के मुख्यमंत्री भूपेंद्र पटेल ने भाग लिया इस ग्लोबल ट्रेड शो की गितनी दुनिया की सबसे बड़े व्यापार शो की तौर पर की जा रही है इसमें एक ही जगह पर कई उद्द्योगों और व्यापार क्षेत्रों को प्रदर्शित किया जाएगा इसका मुख्य उद्देश्य व्यापार के साथ नई तक्नीक को साजा करना है अगला प्राश्ट असम सरकार के सहयोग से आठ पुर्वोत्तर राज्यों और पूर्वीक शेत्र के चार राज्यों को शामिल करते हुए 9-10 जनवरी 2024 को दो दिवसिय सम्मेलन का आयोजन कर रहा है वाइब्रेंट गुजरात ग्लोबल समित 2024 में मुख्य अतिती के रूप में किसने भाग लिया A. संयुक्त अरब अमीरात के राश्ट्रपती B. नेपाल के राश्ट्रपती C. संयुक्त राज्य अमेरिका के राश्ट्रपती D. इज्राइल के प्रधान मंत्री A. संयुक्त अरब अमीरात के राश्ट्रपती Explanation संयुक्त अरब अमीरात के राश्ट्रपती और अबुधाबी के शासक शेक मोहमद बिन जाय अदल नाहयान ने मुख्य अतिती के रूप में भाग लिया जो भारत और संयुक्त अरब अमीरात के बीच गहरे संबंधों का प्रतीक है Vibrant गुजरात शिखर संमेलन के दसमें संसकरन का आयोजन 10 से 12 जनवरी तक गांधी नगर में होगा इस वर्ष के संमेलन का विशय गेटवे टू द फ्यूचर है संमेलन में 34 देश और 16 संधठन शामिल होंगे अगला प्राश्न नासा के आर्टेमिस कार्यक्रम का प्राथमिक लक्षे क्या है A. मंगल ग्रह पर अंतरिक्ष स्टेशन की स्थापना B. मंगल ग्रह पर इंसानों को भेजना C. इंसानों को चांद पर वापस भेजना D. शुद्र ग्रहों की खोज Answer C. इंसानों को चांद पर वापस भेजना Explanation आर्टेमिस कार्यक्रम अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा के द्वारा निर्देशित एक अंतरिक्ष कार्यक्रम है जिसका प्राथमिक लक्ष हमारे चांद पर फिर से मनुश्यों को भेजना खास कर उसके दक्षिनी ध्रूग पर पहुँचा कर वापस लाना है और उसके बारे में और ज्यादा जानकारी जुटाना है अगला प्राश्न विश्व हिंदी दिवस हर साल 10 जन्वरी को क्यों मनाया जाता है? ए, हिंदी कवियों का सम्मान करना बी, हिंदी संस्कृति को पहचानना है सी, हिंदी साहित्य का जश्न मनाने के लिए डी, विदेशों में हिंदी भाषा को बढ़ावा देना आंसर, डी, विदेशों में हिंदी भाषा को बढ़ावा देना Explanation, विश्व हिंदी दिवस 10 जन्वरी 2024 को मनाया गया विश्व स्तर पर हिंदी भाषा के उप्योग को बढ़ावा देने के लक्षे के साथ हिंदी भाषियों के योगदान का सम्मान करने भाषा के महत्व को समझने और लोगों को इसके महत्व के बारे में बताने के लिए मनाया जाता है ऐसे में हाम सभी को मिलकर निर्धारिक तिथी पर विश्व हिंदी दिवस मनाना चाहिए ताकि योवा पीडी को इसके बारे में पता चले अगला प्राश्ट गैब्रियल अटल किस उम्र में आधुनिक फ्रांसी सी इतिहास में सबसे कम उम्र के प्रधान मंत्री बने ए, 40, B, 34, C, 30, D, 37, Answer, B, 34 एक्स्प्लेनेशन 34 वर्षिय गैब्रियल अटल फ्रांस के सबसे कम उम्र के और समलेंगिक प्रधान मंत्री होंगे फ्रांस के राश्ट्रपती इमेनुल मेकरॉन ने मंगलवार को अपने करीबी शिक्षा मंत्री गैब्रियल अटल को वर्तमान प्रधान मंत्री अलिजाबेट के इमिग्रेशन के मुद्दे पर राजनीतिक तनाव बढ़ने की वज़ह से इस्तीफा के बाद ने प्रधान मंत्री रूप में चुन लिया है अगला प्राश प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी 12 जन्वरी को महराश्ट्रा के नासिक में 27 में राश्ट्रिय युवा महुत्सव का उद्धाटन करेंगे और देश के युवाओं को संबोधित करेंगे इस वर्ष राश्ट्रिय युवा दिवस कई सरकारी विभागों के सहयोग से पूरे भारत के जिलो में युवा मामलों के विभाग के सभी क्षेत्रिय संगठनों द्वारा मनाया जाएगा 12 जन्वरी 2024 को स्वामी विविकानन की जयन्ती है और इसे राष्ट्रिय युवा दिवस के रूप में मनाया जाता है IIT मदरास का नया कैंपस किस देश में शुरू किया जाएगा A. नेपाल B. बांगलादेश C. श्रीलंका D. भुटान Answer C. श्रीलंका Explanation श्रीलंका के शिक्षा मंत्री डॉक्टर सुशील प्रेम जेयन्ता ने कहा है कि श्रीलंका के कैंडी में IIT मदरास का नया कैंपस शुरू किया जाएगा ये प्रस्ताव श्रीलंका के राश्ट्रपती रानल विक्रम सिंगे द्वारा वितमंत्री के रूप में पेश किये गए बजट 2024 का हिस्सा था इससे पहले IIT मदरास ने नवंबर 2023 में तंजानिया में अपना एक कैंपस शुरू किया था अगला प्राशन आँडरिय खनन और इंधन अनुसंधान संस्थान वर्टमान में बांध सुरक्षा सर्वेक्षण कर रहा है विशेशग्यों द्वारा अध्यायन पूरा होने तक सभी खनन गतिविधियों पर प्रतिबंध रहेगा अगला प्राश्ट भारत के पहले डाक स्काई पाक का खिताब किस टाइगर रिजर्व को मिला है महराष्ट्रा का पेंच टाइगर रिजर्व भारत का पहला और इशिया का पाचवा डाक स्काई पाक वाला टाइगर रिजर्व बन गया है डाक स्काई पाक से रात्री आकाश की सुरक्षा करने और प्रकाश प्रदूशन को कम करने में मदद मिलती है अंतरराश्ट्रिय प्रकृती सनरक्षन संग, IUCN प्रकृती सनरक्षन और सनरक्षित क्षेत्रों में पारिस्तितिक को बनाय रखने के लिए प्रकृतिक अंदेरे को सनरक्षित करने के मेहत्व पर जोर देता है अगला प्राश्चन उत्तर प्रदेश के वारानसी और प्रयागराज को सबसे स्वच गंगा शहर के रूप में चुना गया है। ए, अमित शाह, बी, राजनात सिंग, सी, अनुराग ठाकुर, डी, नरेंद्र मोधी, आंसर, डी, नरेंद्र मोधी, एक्स्प्लिनेशन, पीम मोधी ने समुद्र पर बने भारत के सबसे लंबे पुल का उधगाटन मुंबई में किया। मुंबई को नवी मुंबई से जोडने वाला ये ब्रिज भारत के पूर्व प्रधानमंत्री स्वर्गिया अतल बिहारी वाजपेई के नाम पर अतल से तु रखा गया है। अतल से तु 21.8 किलोमीटर लंबा है और इसमें 6 लेन हैं। इस पूरे प्रोजेक्ट में 18,000 करोर रुप्य खर्च हुए है। हाल ही में किस बैंक ने सम्मान रुपे क्रेडिट कार्ड लॉंच किया है। अगला प्राशन नई पीडी के आकाश मिसाइल का सफल परीक्षन किया गया। ये टेस्टी बहुत कम उचाई पर हाइ स्पीड वाले मानव रहित एर टार्गेट पर की गई। आकाश नई पीडी की सता से हवा में मार करने वाली मिसाइल रक्षा प्रनाली है। अगला प्राशन अगला प्राशन अगला प्राशन भारतिय नौसेना का बहुराश्ट्रिय अभ्यास मिलन 24 का आयोजन 19-27 फरवरी 2024 तक विशाखा पत्तनम में किया जाएगा। इससे पहले इस अभ्यास का 11 अंसकरन फरवरी मार्च 22 में पूर्वी नौसेना कमान के तहट विशाखा पत्तनम में आयोजित किया गया था मिलन एक विवारशिक बहुराश्ट्रिय नौसेनिक अभ्यास है जो 1995 में लूक इस्ट पॉलिसी के तहट चार देशों इंडोनेशिया, सिंगापो, श्रीलिंका, थाइलेंड की भागीदारी के साथ शिरू हुआ था केंद्रिय आयोश मंत्री श्री सर्बानन सोनोवाल ने 12 जन्वरी को कहा क्षेत्रिय होम्योपेथी अनुसंधान संस्थान और एकीकरित आयोश कल्यान केंद्र के स्थाई परिसर की आधारशिला रखी A. गोहाटी B. कोलकाता C. शिलोंग D. डिब्रूगर A. गोहाटी Explanation क्षेत्रिय होम्योपेथी अनुसंधान संस्थान और एकीकरित आयोश कल्यान केंद्र के स्थाई परिसर की आधारशिला केंद्रिय आयोश मंत्री श्री सर्बानन सोनुवाल ने अजारा गोहाटी में रखी इस परियोजना के लिए 53.8-9 करोर रुपेश वीकृत किये गए है 1984 में क्षेत्रिय होम्योपेथी अनुसंधान संस्थान की स्थापना गोहाटी के ओडाल वक्रा में एक किराई की इमारत में होम्योपेथी की नैदानिक अनुसंधान इकाई के रूप में की गई थी अगला प्राश्न किस राज्य में मलकानगिरी हवाई अड़े का उद्घाटन किया गया है अगला प्राश्न हाल ही ने किस राज्य में कॉलेज फग्दान सी मिशन की शुरुआत की गई A. असम B. मनेपूर C. मेगालय D. अरुनाचल प्रदेश B. मनेपूर मनेपूर के मुख्य मंत्री अन्बी रेन सिंग ने विश्नुपूर जिले में मोई रंग कॉलेज में आयो चित एक समारोह में राज्य में सरकारी कॉलेजों को बहतर बनाने के लिए कॉलेज फग्दान सी मिशन की शुरुआत की कुल मिला कर 24 कॉलेजों को इस मिशन के तहट लिया गया है और प्रतेक महावी द्यालय में 2.5 करोर रुके की लागत से सुविधाय विक्सित की जाएंगी अगला प्राश्च्न नई कानून के अनुसार चुनाव आयुक्टों की नियुक्ती राश्ट्रपती द्वारा किस समिती की सिफारिश पर की जाएगी रखार्दान मंत्री विपक्ष के नेता और एक केंद्रिय कैबिनेट मंत्री Explanation नए कानून के अनुसार, मुख्य चुनाव आयुक्ट और अन्य चुनाव आयुक्तों की नियुक्ती परधान मन्तरी, विपक्ष के नेता और एक केंद्रीय कैबिनेट मन्तरी की समिती की सिफारिष पर राष्टरपती द्वारा की जाएगी हालांकि इस नए कानून पर रोक लगाने के लिए सुप्रीम कोर्ट में एक याचिका दायर की गई थी परंतु सुप्रीम कोर्ट ने C.C. और E.C. की नियुक्ती पर नए कानून पर रोक लगाने से इंकार कर दिया अगला प्राश्ण संसद का बजट सत्र इस महीने की किस तारीक से शुरू हो रहा है? A. 28 जन्वरी B. 29 जन्वरी C. 30 जन्वरी D. 31 जन्वरी Answer D. 31 जन्वरी Explanation संसद का बजट सत्र इस महीने की 31 जन्वरी 2024 को शुरू हो रहा है वितमंत्री निर्मला सीतारमन एक फर्वरी को अंतरम बजट पेश करेगी सत्र की शुरूआत संसद के दोनों सदनों की सयुक्त बैठक में राश्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू के संबोधन से होगी इस सत्र के 9 फर्वरी तक चलने की उम्मीद है हाल ही में जारी हैंले पास्पोर्ट इंडेक्स 2014 में भारती पास्पोर्ट कौन से स्थान पर रहा है भारत का पास्पोर्ट रखने वाले लोग वी जा फ्री बासत देशों जैसे थाइलेंड, मलेशिया और इंडोनेशिया आधी देश शामिल हैं में यात्रा कर सकते हैं टॉप रैंकिंग में जापान, सिंगापो, जर्मनी, इटली, फ्रांस, स्पेन के पास्पोर्ट शामिल हैं इन देशों की पासपोर्ट धारक 194 देशों में वीजा फ्री यात्रा कर सकते हैं। पीएम जन्मन के तहट प्रधान मंत्री आवास योजना ग्रामींग के एकलाक लाभार्थियों को पहली किस जारी की विशेश रूप से कमजोर जनजातिय समुहों पीवी टीजी के सामाजिक आर्थिक कल्यान के लिए पीएम जन्मन पहल पिछले साल नवंबर में शुरू की अगला प्राशन वर्षों तक शासक के रूप में रहने के बाद अपचारिक रूप से पत्याग दिया अगला प्राशन इंटरनेशनल कैमल फेस्टिवल का आयोजन राजस्थान के किस शहर में किया गया इसकी शुरूआत हेरिटेज वॉक के साथ की गई हेरिटेज वॉक रामपुर्या हवेली से शुरू हुई और शहर की मुख्य सरकों से होकर राओ बीका जी की टेक्री पर समाप्त हुई राजस्थान में डेजर्ट महोत्सव, जैसल मेर, नागोर मेला और पुशकर मेला जैसे मेलों का भी आयोजन किया जाता है अगला प्राश्ण हाल ही में सिक्यो आर्मी मोबाइल एकोसिस्टम संभव को किसने लांच किया भारतिय सेना ने चलते फिरते त्वरित कनेक्टिविटी के साथ स्वदेशी रूप से विक्सित एंटू एंड सुरक्षित मोबाइल एकोसिस्टम विक्सित किया है जिसे संभव सिक्यो आर्मी मोबाइल भारत वर्जन नाम दिया गया है इसे शिक्षा और उद्द्योग के राष्ट्री उद्कृष्टा केंद्रों के सहयोग से विक्सित किया गया है ये स्वदेशी रूप से विक्सित सिक्यो एंटू एंड मोबाइल एकोसिस्टम है जिसका विकास 5G टेकनॉलोजी पर किया गया है